Dear students, आज हम दिसकस करने जा रहे हैं पाइरोपलोर लैटेस स्ट्रक्चर के बारे में यह एक थोड़ा सा कॉंपलेक्स स्ट्रक्चर होता है इसमें टेट्राहेड्रोंस के कॉर्नर जो है वो शेयर किये जाते हैं तो एक कॉंपलेक्स स्ट्रक्चर बनता है जिसका फॉर्मूला A2B2O6 और A2B2O7 से दिया जाता है एक्जाम्पल के तोर पे हम यहाँ पे लेते हैं Y2Ti2O7 को ठीक है तो यहाँ पे A और B जो है वो रेयर अर्थ या फिर ट्रांजिशन elements होंगे B जो है उसकी magnetic properties होगी तो इसको हम कुछ example से समझते हैं समझने की कोशिश करते हैं जो interatomic forces होते हैं दरसल वो forces conflict करते हैं एक दूसरे के साथ तो दोनों ही simple structure को favor करते हैं ठीकिन दोनों का structure अलग-अलग होता है इस वज़ा से resultant हमको एक complex structure मिलता है ठीक है तो इसके लिए हमको सबसे पहले geometrical frustration को भी समझना पड़ेगा क्योंकि frustration इस तरह के magnetic systems में occur करता है ठीक है तो यहाँ पे देखिए जैसे अगर हम एक triangular arrangement लेते हैं यह एक triangular arrangement लिया हमने जिसमें यह एक spin और यह हो गया आपका दूसरा spin तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो energy है वो तभी कम होती है जब एक spin अपने पर उसी spin से opposite align रहता है चीक है पिन के energy minimum होई तीसरे वाले की spin क्या हो होनी चाहिए कप होनी चाहिए कि डाउन होनी चाहिए तो तीसरे वाले की spin कुछ भी हो वो तो उतनी है energy यह दोनों के साथ share करेगा तो इसलिए यह क्या करता है यह दोनों के साथ अपना interaction कम कर देता है तो इस वज़े से यह जो है situation यह कहलाती है आपकी magnetic frustration ठीक है तो ऐसे ही हम चाहिए तो चार spin लेकर के बात कर सकते हैं जैसे यह माल लीजिए आपका होगया एक tetrahedron जिसमें यह एक spin हुआ आपका यह दूसरा यह तीसरा और यह चौथा ठीक 1, 2, 3 and 4 इसमें interaction देखिए anti-parallel interaction जो है वो favorable होंगे और parallel वाले unfavorable होंगे anti-parallel कौन कौन से बन रहे हैं आप देखिए 1 और 3 के बीच का interaction जो है वो है आपका anti-parallel वैसे ही 2 और 4 के बीच का interaction जो है वो है 2 और 4 के बीच का interaction भी anti-parallel है 1, 4 के बीच का interaction anti-parallel है 1, 3 के बीच का interaction anti-parallel है तो चार जो है यह होगए फेवरेबल आपके ठीक है लेकिन फिर भी यहां पर 2 unfavorable interaction है कौन कौन से जो 1 और 2 के बीच में है एक और जो 3 और 4 के बीच में है यह दोनो unfavorable है तो इस से यह पूरा सिस्टेम कहलाएगा frustrated ठीक है अब तीसरा एक और हम condition देखते हैं तीसरे वाले condition में मान लेजे यह कुछ इस तरीके से है आपका spin अरेंज यह एक दो तीन और 4 यहां पे बिल्कुल that spin होगी ही नहीं क्यों नहीं होगी तो इसकी वज़ा यह होगी कि यहां पे त no net spin ठीक और एक और condition हम देखते हैं जिसमें की यह जैसे मान के चलिए इसी तरीके का condition हम दे रहे हैं यह हो गया आपका तो यहां पे दो spin जो है वो सेंटर के तरफ है यह दो स्पिन सेंटर के तरफ है और जो दो स्पिन है वो बाहर के तरफ है तो नेट magnetic moment upwards होगा और इस वज़़ा से ferromagnetic interaction maximize होगा लेकिन जो left और right वेक्टर है यह एक दुष्रे को cancel करेंगे और जो कि anti ferromagnetically aligned है हम उसकी बात कर रहे हैं जो forward और backward वाला जो interaction आएगा तो यहां पे तीन अलग-अलग equivalent arrangement होगे जिनमें दो spin बाहर की तरफ और दो अंदर की तरफ तो यहां पर हम कहेंगे कि यहां पे जो आपका ground state है वो 3-fold degenerate होगा यह ferromagnetic case, ferromagnetics के case का geometric interaction है ठीक है यह best possible arrangement उसके लिए हमने लिया हुआ है तो इस तरीके से हम जो आपके pyrochlore structure में geometric frustration के कारण structure complex बन जाता है उसकी बात हमने करी अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो share, like, subscribe करना ना बूलें कोई आपके की घुमी जाता है और जाता है तो आपके का की का बूले सक्षा कहार है